हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब देखिए आज मैं आपको बहुत ही सुन्दर सा यह डिजाइन बनाना सिखाऊंगे यह देखे फ्रेंड्स बहुत ही खुला-खुलाई डिजाइन है आप देख सकते हो आप इसको शोल में स्टोल में मफलर में किसी चीज में भी आप इसको डा सकते हो कोटन का थ्रेड लेके तो देखिए फ्रेंड्स यह बहुत ही जल्दी जल्दी बनके कंपलीट होता है यह देख JAC और जिसको सीदा-सीदा बनाना आता होगा फ्रेंड्स वो डिजाइन वो इसको आसानी से बना लेगा क्योंकि इसकी सारी रो हमने सीधी बनानी है यह आप इसकी लुक देख लीजिए बहुत सुन्दर डिजाइन है अब मैं आपको इस थ्रेड से बताऊंगी कोटन का थ्रेड है जो हम गर्मियों में यूज करते हैं तो देखे फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसमें फंदे डाल लेंगे एक नूट लगाएंगे और हम इसमें फंद इनको डाल सकता है तो देखिए राइट हैंड में हमने नीडल पकड़ ली है लेफ्ट हैंड में हमने अपने थ्रेड ले ले लिए है तो ऐसे हम इसमें फंदे डाल लेंगे दो तीन चार पांच चे साथ आठ ग्यारा और ये बारा ये देखिए बारा फंदे फ्रेंड हमने इसमें डाल लिये हैं ये मैंने इसमें रोंग साइड है हमारी साइड तो देखिए एक हम इसमें फ्रेंड से बेसिक रों बनाएंगे सीधा सीधा द्यान से देखिए सारे इफंदे हम ऐसे सीधे बना लेंगे चैर रों का ये डिजाइन है चैर रों में हमारा ये कम्प्लीट होगा और बहुत जल्दी जल्दी आप इसको बना लोगे अभी आप दिखाऊंगे मैं आपको चैर रों में हमारा ये कितना बन के रेडी होगा जितने भी आप अपने फंदे डालो फ्रेंड से जोड़े से इसमें आप फंदे डालेगा और फर्स्ट रो बेसिक रो सीधी-सीधी बनाके कम्प्लीट करिएगा जैसे चारो ही रो हमने इसमें सीधी बनानी है यह देखिए अब आगे हम सेकंड रो में ध्यान से देखिए सेकंड रो हमने कैसे बनानी है फर्स्ट वाला बनाएंगे ध्यान से देखिए इसमें हम ऐसे दो बार एक बार और दो बार ऐसे थ्रेड लपेटेंगे और फिर हम इसको बनाएंगे फिर से देखिए दो बार थ्रेड लपेटेंगे और हम इसको बना देंगे पूरी रो आपने ऐसे ही करनी है दो बार थ्रेड लपेटना है सैकंड रो में और इसको सीधा बनाना है फिर से देखिए दो बार लपेटा और बना दिया दो बार लपेटा और बना दिया देखिए फिर से लपेटेंगे और बना देंगे लपेटेंगे और सीधा बना देंगे पूरी रो आपने ये ऐसे ही उतारनी है लास्ट वाले को देखेлем प्रेंट्स इसको भी हम देखे खुल गया है मेरा दुब़ारा लपेठूँगी एक और हम इसको बना देंगे और लास्ट वाले को भी हम ऐसे लपेठके और फिर हम हम ये मैंज यस डिसको भी बना देंगे सेकंड रो हमारी हो गई complete अब आ जाएए थार्ड रो में तो थार्ड रो में देखे फ्रेंड्स हमें क्या करना है फर्स्ट वाला हम बनाएंगे द्यान से देखे और इसको हम ऐसे उतार लेंगे और फिर हम इसको सीधा बनाएंगे फिर हम देखे जो लपेटा था इसको उतार देंगे और हम इसको सीधा बनाएंगे लपेटे होगे उतार दें लपेटा होगा उतारना फ्रेंड्स फंदे का दियान रखी आप और इसको हम सीधा बनाएंगे यह हमारी है थार्ड रो में हमने लपेटे हुवे को उतारना है और फंदे को सिधा बनाना है यह देखिए इसको हम सिधा बना देंगे जितने भी आपने अपने प्रोजेक्ट में फंदे डाले हैं आप सभी को ऐसे ही बनाए लपेट्टे हुए को उतार देंगे और इसको हम सिधा बनाएगे यह देखिए फिर से उतारेंगे आराम से उतारेंगा और दो बार लपेटना हापने ये देखिए फिर से हम इसको बना देंगे आप इसको ऐसे फिर बनाने के बाद ऐसे आप इसको खेच देजिएगा तकि फंद्य आपस में सेट हो जाए फिर देखिए लास्ट वाले को भी हम ऐसे उतार देंगे एक बार और यह दूसरी बार उतार दिया और इसको हम सिधा बना देंगे एक बार इस रोग को बनाने के बाद फ्रेंड्स आप ऐसे खिश देजिएगा देखिए अब आज़े यह आप अपनी अगली रूम में यह देखिए इसमें फ्रेंड्स हमने क्या करना है इसको बनाना है ध्यान से देखिए इसको अपनी तरफ करना है और यह हम पीट बैक साइड से इसको हमने ऐसे सीधा बनाना है एक बार फिर से देखिए थ्रेड अपनी तरफ करना हर बार हमने यह आप एक जाली डालनी है और यह दोनों फंदे ऐसे डालके बैक साइड से हम इंको बनाएंगे कई बार कि देखिए इसको ऐसे आप लूज कर लीजिए आगे से निडल डालके लूज करके और फिर बैक साइड में लेके और फिर हम इसको ऐसे बना देंगे आगे करेंगे थ्रेड दोनों फंदे आगे से ऐसे लूज करेंगे वापस बैक साइड में जाएंगे और दो फंदे का एक फंदा करते हैं क्योंकि एक हमने आजाले से बढ़ा लिया और यह दो का यह कुग है तो फंदे हमारे उतने ही बन गई फिर से देखिए आगे देखिए और दो फंदों का एक फंदा हम बना देंगे फिर से इसको आगे करेंगे और यह लास्ट वाले को भी हमें से बना देंगे और किनारे वाले को हम सीधा बना लेंगे यह देखिए अब आज ही इसकी लास्ट वाल में लास्ट वाल में फ्रेंड्स हमने क्या करना कुछ नहीं करना हम इन फंदों को सारे फंदों को ऐसे सीधा सीधा बना देंगे इसको तोड़ा सा ऐसे लोज कर लीजिए यह देखिए इस रो में हम अपने सारे फंदे बना लेंगे यह देखिए यह इतना डिजाइन फ्रेंड्स हमारा यह बन गया खुला खुला यह देखिए बहुत जल्दी बन के कंप्लेट होगा एक बार और देख लिजे यह देखिए यह बीच में भी इसमें यह जाली बनेगी और यह नीचे डिजाइन आएगा फिर से हमें क्या करना है एक बार फिर से देख लिजे फ्रेंड्स क्योंकि पिगनर्स को कई बार प्रोब्लम हो जाती है फस्ट वाले को बनाएंगे दो बार थ्रेड ऐसे एक बार दो बार ऐसे लपिटेंगे और इसको हम सीधा बना देंगे फिर से दो बार लपिटेंगे और इसको सीधा बना देंगे फिर से दो बार लपिटेंगे और सीधा बना देंगे यह देखिए बहुत जल्दी जल्दी बनके कम्प्लीट होगा फ्रेंड्स यह इन्हें चार रों को आपने बार बार रिपीट करना है इसको हम बना देंखें कि देखिए सारे इफंदे आपने ऐसे करने हैं कि लास्ट वाले को भी आपने ऐसे ही लपेट के बनाना है फिर देखिए अगली रों भी सिंपल है यह मैं दुबारा रिपीट करना है हर बार ऐसे ही इसको सीधा बना लेंगे हमें जल्दी जल्दी बताऊंगी इसको उतारेंगे इसको बना देंगे यह उतार देंगे यह बना देंगे इसको फिर से उतार लेंगे यह बनाए देंगे यह देखिए सारे बहुत सिंपल डिजाइन फ्रेंड्स बिगनर्स तो इसको आसानी से बना लेंगे सीधा सीधा हमने इसमें बनाना है और यह च्यार रों ही आपने रिपीट करते जाना है तो जो भी आपका प्रोजेक्ट बनाऊंगे आप बहुत जल्दी जल्दी बनके कंप्लीट होग कि बहुत खुला खुला डिजाइन यह हमारा बनता है यह देखे इतना हमारा यह बन गया फिर से देखिए नेक्स प्रो में हमने क्या करना है इसको हम सीधा बनाएंगे थ्रेड अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे का हम एक करेंगे यहां पे जाले से फंदा बढ़ करेंगे फिर अपनी तरफ करेंगे चार्ण ककी हम सिथे दो फंदे का हम इसले तरफ करेंगे चैसिए और के देखिए द कि दो हम देका है एक हमद्ण बना देंगे बढ़ाना है फंद्या फर्रो में अपने काउंट कर लीजिएगा अगर कम हो गए तो डिजाइन खराब हो जाएगा और ज्यादा हो गए तो भी हमारा डिजाइन खराब हो जाएगा फंद्या हमारे उतने ही इसमें होने चाहिए यह देखिए इसको हम अब सीधा बना देंगे कि देखिए यह देखिए यह सारी रो हमने बनाके उतार लिए और देखिए मेरे फंदे एक दो तीन चार पांच और छे बारा फंदे डाले बारा ही दे liter नहीं कोई फंदा गटा है नहीं कोई फंदा बढ़ा है कि लास्ट रो इसको आपने क्या करना है इसको मैं आपको उतार के दिखाऊंगे फ्रेंड्स फिर देखिए आप दो बार का हमने डिजाइन डाला है आठ रो में हमारा डिजाइन कितना बनके रेडी हो गया इस रो को हम ऐसे सीधा सीधा बना देंगे दो बार फ्रेंड्स मैंने आपको ये बना के दिखा दिया है मुझे लगता है कोई प्रोब्लम नहीं आएगी आपको बनाने में लेकिन फिर भी फ्रेंड्स कोई प्रोब्लम आए तो आप मेरे से कोमेंट करके पूछ सकते हो ये देखे और इसको आप थोड़ा सा ऐसे खीच दीजिएगा क्योंकि उपर से खुला है ऐसे निचे से भी हमारा खुला है ये देखे फ्रेंड्स ऐसे इस डेजाइन की कुछ लुकाएगी बहुत सुंदर डिजाइन है आप किसी चीज में भी आप इसको डालिएगा और थोड़ी सी मोटी उन से बनाओगे और मोटी उसमें आप निडलोगे तो उसकी और ही अलग ग्रेस आएगी ये मैंने पतली पे बना के दिखाया है अगर आपको होगे फ्रेंड्स तो मैं मोटी पे भी आपको बना के इसको दिखा दूँगी ये देखिए तो थोड़ा सा और जब आप उपर बनाओगे फ्रेंड्स ये देखिए मेरी वाई टून है और इसमें बीच बीच में सिरोसकी मल्टी कलर की है तो इसकी बहुत ही सुन्दर लुक है इससे मैं फ्रेंड्स मफलर बनाऊंगी तो देखिए बहुत सुन्दर इसका डिजाइन है तो फ्रेंड्स आप एक बार इसको जुरूर प्राई करना तो आपको डिजाइन कैसा लगा प्लीज मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर कॉमेंट करके बताईएगा और फ्रेंड्स डिजाइन पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप मिस ना करो आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ है थैंक यू